इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Bustabiotic Softgel Capsule में प्रोबायोटिक्स के साथ ओमेगा तीन fatty acid, ginkgo biloba, boron, magnesium oxide, calcium citrate, vitamin और खनिज शामिल हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ओमेगा तीन फैटी एसिड हृदय संबंधी स्थितियों को रोकने में मदद कर सकता है और ल्यूपस, एक्जिमा और रूमेटॉइड गठिया को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। दो, जिंको बिलोबा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। ये कई अन्य स्थितियों के साथ साथ हृदय स्वास्थ्य, मस्तिष्क कार्य और आंखों के स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। तीन, कैल्शियम का उपयोग उन रोगियों में कैल्शियम के निम्न स्तर और हड्डियों की बीमारी को प्रबंधित करने और रोकने के लिए किया जाता है जिनकी किडनी या पैराथायरॉयड ग्रंथियां सामान्य रूप से काम नहीं कर रही हैं। चार, विटामिन डी तीन हड्डियों को घना और मजबूत रखने में मदद करता है और उम्र बढ़ने के कारण फ्रैक्चर के खतरे को कम करता है। पाँच, यह अस्थि खनिज घनत्व में सुधार करने में मदद करता है और ऑस्टियोपोरोसिस के खतरे को कम करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।